दोस्तों, Gopal Singh official 429 में आपका स्वागत है। बताना चाहूँगा कि आसाम राइफल का जो भी एग्ज़ाम हुआ था सत्रह अक्टूबर को, उनका रिज़ल्ट जो है डिक्लेयर कर दिया गया है। आप देख सकते हैं जितने भी कैंडिडेट हैं हमारे, उनका जो रिज़ल्ट है वो ऑलरेडी डिक्लेयर कर दिया गया है। आपका दो से तीन दिन बाद ही आपका रिज़ल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। इसमें जितने भी कैंडिडेट हैं वो एक सीट पे चार लोगों को वहाँ पे बुलाया हुआ है मेडिकल के लिए। तो आपको बता दूँ कि जितने भी हमारे कैंडिडेट कैंडिडेट हैं उनको बधाई हो इसके लिए कि अगले स्टेप के लिए क्वालिफाई किए गए हैं। और अब बता दूँ कि जितने भी कैंडिडेट कलर के लिए जो एग्ज़ाम दिए थे, जो पंद्रह अक्टूबर को एग्ज़ाम हुआ था, उनको बता दूँ कि उनका भी रिज़ल्ट जल्द से जल्द ही डिक्लेयर कर दिया जाएगा मेडिकल के लिए। उनका जो रिज़ल्ट है वो पंद्रह पाँच नवंबर के बाद रिज़ल्ट डिक्लेयर किया जा सकता है। उसके बाद और इनका जो इनका जो मेडिकल होगा ये नवंबर में ही स्टार्ट हो जाएगा। इन जिन भाइयों का ये Sukhovi Center से एग्ज़ाम दिए थे पंद्रह सत्रह अक्टूबर को, उनका रिजल्ट जो भी मेडिकल का डेट आएगा वो भी नवंबर के बाद ही स्टार्ट हो जाएगा, नवंबर से स्टार्ट हो जाएगा। और हमारे डिस्क्रिप्शन में WhatsApp group का लिंक दिया हुआ है और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, उसमें आप ज्वाइन होकर ये पीडीएफ आप प्राप्त कर सकते हैं। और किसी भाई को कोई भी प्रॉब्लम हो, हमारे डिस्क्रिप्शन में WhatsApp group या पर्सनल मैसेज मुझे करके आप कोई भी जानकारी हमारे द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। जितने भी हमारे कैंडिडेट हैं वो कलर के लिए जो भी पेपर आया हुआ था वो थोड़ा इस, इस बार हार्ड था। पिछली बार तो क्वेश्चन हल्का होने के कारण मेरिट जो गई हुई थी 92 अप्रॉक्स गई हुई थी, 92 प्लस था। लेकिन इस बार का जो मेरिट है वो एक्सपेक्टेड जो मेरिट आएगी लगभग वो 60 65 प्लस ही जाएगी और इससे ज़्यादा ऊपर नहीं जाएगी। 65 और 75 के अंद, अंदर ही रहेगा, क्योंकि ये जो पेपर हुआ था उनका हवलदार कलर के लिए उनका जो पेपर था बहुत हार्ड दिया हुआ था। लड़के बता रहे थे, जिन भाइयों से बात हुई हमारी वो बता रहे थे कि पेपर हार्ड था। जिन भाई का अगर थोड़ा से भी अगर क्वेश्चन उसमें सिक्सटी प्लस सही होगा उनका जो मेडिकल में आने का चांसेस ज़्यादा रहेगा। रिजल्ट जो भी मेडिकल का डेट आएगा पाँच नवंबर के बाद आएगा। आप लोग को हम अपने चैनल के माध्यम से हम बताते रहेंगे और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।